यहां कौन से दादा थे जो मुझसे सीधी रेखा मिला कर बैठे थे नहीं मैं वही देख रही थी कि रेखा तो बहुत से लोग मिला कर बैठे इने कौन सा वाला दिखा है पर बहुत आनन्द में आप लोग हैं सच में बहुत उत्सा में है मैं तो जब महां उत्री और इस कारिक्रम के लिए अंदर आने लगी तो शायद यही इन में से ही कोई दादा थे जो मुझे आकर बोले कि इभवन मौहिनी जी मैं आपको बहुत सुनता हूँ रोज सुनता हूँ एक बात कहनी है आपसे मैंने का कहिए बोले आप मेरे साथ पिच्चर चलोगी सच मानिय मैंने उन्हें उपर से नीचे तक देखा उनका आत्म विश्वास देखा मैंने का दादा जब लाइफ में रती का एपिसोड चल रहा हो तब जैमा संतोशी नहीं देखी जाए आदन ये कमिश्णर सहाब यहां बैठे थे अच्छा वो कमिश्णर जो किसी की नहीं सुनता वो कविता भी कितनी देर तक सुनता वो अपनी गती को प्राप्त हुए हैं लेकिर जितने भी महनी लोग हैं जिन्होंने इस कारिक्रम के लिए अपना योगदान दिया है ये जो सेवार्थ के लिए परमार्थ के लिए ये कारिक्रम हुआ है मेरा मन है कि एक बार आप सभी लोग उन लोगों के लिए तालिया बजाए जिसके नीव के पथर रहे हैं मैं बहुत बहुत इन्हें धन्यवाद साधुवाद देती हूँ आदैनिये सुरेश जी अब अंतर ध्यान हो गए हैं थोड़ी देर तो यहां बैठे थे चले गए उनका जाना ही बैठर था सच मानिये इस कारिक्रम के लिए उन्होंने मुझे इतने फोन किये पंद्रा दिन पहले से यह कारिक्रम बुख हुआ प्रति दिन उनका फोन आता भुवन मुहिनी जी आप कैसे पहुँचेंगी भुवन मुहिनी जी आप पहुँच तो जाएंगी भुवन मुहिनी जी कितनी बज़े तक पहुँचेंगी सच मानिये जब भी मेरा फोन बचता तो मेरा नो साल का बेटा मुझे फोन लाके देता कहता मामा जी सूरत से फोन कर रहा है अभी तो पंगरा दिन वो ये फोन करेंगे का आप इंडोर पोज गई लेकिन बिल्कल चिंता मत करिये आप कह रहे थे दो का गुणा कर चार का भाग मत लगा आप उन्हें देखिए और फिर उनकी अप्रोच देखिए लेकिन बड़ा आनंद में आप हैं मैं भी कोशिश करूँगी कि आपकी इस आनंद को और उत्साह दे सकूँ गंभीर बात गंभीर मेरे आचरन में भी गंभीरता है नहीं मैं चंचल स्वभाव की हूँ तो बस मैं उसी चंचलता को उसी उत्साह को आपको देने का प्रयास करूँगी कुछ पदों के माध्यम से आपसे जुड़ती हूँ पिर जैसा जैसा आप सुनेंगे सुनाती चली जाओंगी सुनिएगा बावरिया शब्द आप सभी समझते क्या होता है उसी को लेकर कुछ पदों की यात्रा आपको करवाती हूँ अच्छा केशर देव जी तितने प्रसंदता से बैठे है जैसा उनके लिए कहा था अतुल जी ने कि मारवाड़ी आदमी इधर बैठता है उधर बैठता है इधर बैठता है ये भी कम मारवाड़ी नहीं है रंग भी इनोंने इतना पक्का पाया है हाँ रंग भी इन्होंने इतना पक्का पाया है कि अगर ये लिम्खा की गोतल भी छुले तो कोको कोला बनते उसे टाइम नहीं लगे अच्छा एतना पक्का रंग जो पाते हैं भूली खेलने से पहले पूछना पड़ता है खेल लिए कि खेलोगे मैं इनको प्रणाम करती हूँ आनन्द आपका आदरनी तो बिलकुल आलक्ती पालक्ती लगा के बैठ गए हैं मुस्कुरा भी ऐसे रहें कि मैं अनार कली और आप जिल्ले ही लाही ऐसी तरीके से खारिक्रम चलेगा लेकिन सुनिए बहुत आनन्द में आप हैं मैं आपको और आनन्द की यात्रा से दुनमा करती हैं सुनिेघा कि हो गई हो गई रे फॉर्य दुनिया हो गई रे अजर्य दुनिया हो गई रे पॉर्य दुनिया हो गई ई मेर यह तब तक गाँऊंगे Đ глаз अजब तक drag तक सबने तालिया नहीं बजाई अज्यक्षी आप भी तालिया बजाये मैं ब्राहंभन हुं और सारे शास्तर पढ़ें कहीं नहीं लिखा कि जो अध्यक्ष बनता है, वो ताली नहीं बजाता है, तो आप भी ताली बजा सकते हैं, हो गई, हो गई, आज के दिन आपको इनकी तरफ से भी पूरी छूट है, सुनिएगा, कि हो गई, हो गई, रे पावर्या, दुनिया हो गई, रे, हो गई, हो गई, पावर्या दुनिया हो गई रे एक मीरा थी प्यार किखा तिर पिया जहर का प्याला आज की मीरा मदिरा पी कर गाती है उल लाला हो गई रे पावर्या दुनिया हो गई रे अच्छा आदर नहीं वीडियो बना रहे हैं आप इस उम्र में वीडियो का करेंगे सच माने खत्रा युवाओं से कम बुजुर्गों से अधिक हो गया है भूत काल छोड़ो दादा जी वर्तमान में लोटो घंटे भर से चूम रहे हो क्यों दादी का फोटो हो गई हमारा अधिकतम समय जो है कि सच मानी इस मोबाइल में जाता है और उसमें भी ये कुछ चेहरे तो मैं देख रही हूँ जो वाटसप पर डीपी को जूम करने में निकल जाता होगा मैं दो पंक्तिया सौपती हूँ अगर यानुभो आपके आसपास से कही गुजरा हो तो फिर मुझे सूचना देना में सुनाती हूँ कि डीपी जिसकी देख देख कर होते रहे निहाल जिसको सोलह साल की समझा निकली सतर साल हो गई हो गई है पावरिया तनिया हो गई है अचा अतुल जी इतनी बात कर रहे थे हनुमान जी को तो मैं कुछ कही नहीं सकती हूँ मिलने कैफे बार गए तो खुद की खड़ी लुगाई हो गई हो गई हो गई हो गई है कि इधर का मोला थोड़ा सा खामोश है आप भी थोड़ा चेतन्य होई ये जितना आप देखने का आनंद ले रहे उतना आप सुनने का भी आनंद ले सकते हो जिस आत्मविश्वास से मुझे कह रहे हो क्या है पर आप भी मेरी चार पंक्तिया सुन लीजिए कि हम नीलाम हुए घर को ठिकाना नहीं बनाते हम नीलाम हुए पहली जब आपको इतनी समझ में आईए तो चोथी और समझ में आईए कि हम नीलाम हुए घर को ठिकाना नहीं बनाते साफ साफ कहते हैं बहाना नहीं बनाते और विजलियां भी गिर कर जहां शर्मसार होती है अम ऐसे खंडरों को निशाना नहीं बनाते है देखो भुवन जी ऐसा है कि खंडर में खजाना मिलता है मुझे मालूँ था आप बोलोगे मैं बोलोगे कि आप निहत्तों पर बार करोगे तेसा थोड़ी चलगा उनका वकील हूँ गया वकील बहुत बुरी जात होती है देखो ऐसा है कि आपने उनके लिए जो कहा वो अपनी जगे है खंडर और भकवाट जाने क्या पूराना मकान बता रही थी तो पंक्तिया सुनना और अगर बात इनकी तरफ से आपकी तरफ से अच्छी कह दूँ तो फिर तालियां बजाना कि तुम्हारे उल्लू बनाने की कला आजकल फेशन पर है अब पहली बार आप सुन रहे हैं इनको आपकी तरफ से कह रहा हूँ है इनका जवाब ठीक हो तो तालियां बजाना कि तुम्हारे उल्लू बनाने की कला आजकल फेशन पर है पर मुहब्बत की गारी अब सही इस्टेशन पर है और ये मकार खंडर हो तूटा हो केसा भी हो पर याद रखना ये खंडर अभी भी प्राइम लोकेशन पर है ये कहके इन्हों ने अब भुष्य कितना सिक्योर कर लिया क्या चाहते हो आप जवाब दे दूँ ऐसे हा न नहीं मुझे ताली बजा कर समर्थन दो तो मैं कुछ भी हो खंडर प्राइम लोकेशन पर हो या कहीं भी हो खंडर तो खंडर ही होता है लेकिन एक बात आप मेरी भी सुन लीजिये कि लाचार पर कभी अध्याचार नहीं करती अच्छा ध्यान उस तरफ लाचार पर कभी अध्याचार नहीं करती मारे हुए पर अपना अधिकार नहीं करती और सब जानते हैं भूके रहना मन्जूर है मगर शेरनी कभी लंगूर का शिकार नहीं करती है देखो ऐसा है गुवन जी के अत्याचार छोलो मोहबत के दस्तूर से काम चला लो अब अगर बात ठीक हो तो फिर तालिया आपकी वेशी आना चाहिए और सुनना हिनों ने जो कहा अगर उसका जवाब ठीक हो तो के अत्याचार छोलो मोहबत के दस्तूर से काम चला लो जब तक तर्बूज ना मिले खटे अंगूर से काम चला लो और अब उठाना पंक्ती के तब तक खंडर तर्बूज ना मिले तब तक खटे अंगूर से काम चला लो और शिकार अब तुमारे बस की बात नहीं जब तक नहों कोई इंतिजाम लंगूर से काम चला लो यह तालियां किन लगते जितने भी सहयोगी थे उन्होंने तालियां बजाई लेकिन मैं भी चूप रहने वालों में से हूँ नहीं जन्म मेरा भी राजस्थान में हुआ है चार पंतियां आप मेरी ओर सुन लीजिए उसके बाद हम इसको विराम देते हैं यह जिन खंडरों की पैरवी आप कर रहे हो कि हो लाखो का का जरा से गिफ्ट में कर लें यह आस्मा की सेर भी लिफ्ट में कर लें और इन्हें आश्रम गुफा जेल कहीं भी रख दो इन्हें आश्रम गुफा जेल कहीं भी रख दो मोहबत करनी हो तो तिन शिफ्ट में कर लें